हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल biovedics में। और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और बेहद ज़रूरी वीडियो, जिसमें हम बात करेंगे कि डायबिटीज़ में हमें रोज़ाना कितनी कैलोरीज लेनी चाहिए ताकि हमारा ब्लड शुगर लेवल और वज़न दोनों कंट्रोल में रहें। और आज ही के वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि किस फूड आइटम में कितनी कैलोरीज होती हैं ताकि आप अपनी डाइट में कैलोरीज की मात्रा को आसानी से मैनेज कर सकें और फ़ायदा उठा सकें। तो आज दी जाने वाली जानकारी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। और मैं आपको बताऊं कि कैलोरीज हमारे जीवन का आधार हैं, यानी जो भी एनर्जी हमारे भीतर है वो कैलोरीज के रूप में ही है। लेकिन दिन भर में हमें कैलोरीज की भी सीमित मात्रा की आवश्यकता होती है। अगर हम आवश्यकता से अधिक कैलोरीज का सेवन करेंगे तो इससे हमारे शरीर में एनर्जी इम्बैलेंस उत्पन्न हो जाएगा और इसी वजह से कहीं ना कहीं हमारे शरीर में कई बीमारियां घर कर लेंगी और हमारे स्वास्थ्य को नुकसान होगा। आप समझिए कि हमें रोज़ाना कितनी कैलोरीज की आवश्यकता होती है, ये इस बात पर डिपेंड करेगा कि हमारा लाइफ स्टाइल कैसा है। जी हाँ, अगर हम मेहनत का काम करते हैं तो हमें ज़्यादा कैलोरीज की ज़रूरत है और अगर हम कम मेहनत वाला काम करते हैं, ऑफिस का काम करते हैं, तो हमें कम कैलोरीज की आवश्यकता है। तो आज के वीडियो में हम आपको औसतन कितनी कैलोरीज चाहिए रोज़ाना उसके बारे में डिटेल में बताएंगे। आप समझिए कि सामान्य परिस्थितियों में एक पुरुष को लगभग 2000 से 2200 कैलोरीज की आवश्यकता होती है रोज़ाना और वहीं एक महिला को लगभग 1800 से 2100 कैलोरीज की आवश्यकता होती है। लेकिन डायबिटीज़ में पुरुषों को लगभग 1600 से 1700 कैलोरीज प्रतिदिन ज़रूरी है, जबकि महिलाओं को लगभग 1500 से 1600 कैलोरीज प्रतिदिन ज़रूरी होते हैं। तो अब जान लेते हैं कि इन कैलोरीज को आप कौन सी डाइट खा करके मैनेज कर सकते हैं, यानी किस फूड में कितनी कैलोरीज है, इसके बारे में अब हम आपको जानकारी दे रहे हैं ताकि आप दिन की औसतन कैलोरीज की आवश्यकता को पूरा कर सकें। तो बात करें सबसे पहले फूड आइटम की, तो यह है ब्राउन ब्रेड और इसकी दो स्लाइस में 150 कैलोरीज होती हैं। 100 ग्राम ओट्स में लगभग 390 कैलोरीज हैं, जबकि वाइट ब्रेड की दो स्लाइस में लगभग 132 कैलोरीज होती हैं। फिर आप समझिए कि एक कप पके हुए ब्राउन राइस में लगभग 216 कैलोरीज हैं और एक कप पके हुए वाइट राइस में 206 कैलोरीज। लेकिन पोषक पदार्थों और फाइबर के कारण ब्राउन राइस को फ़ायदेमंद माना गया है, जबकि वाइट राइस को नुकसानदायक। फिर बात करें 100 ग्राम पके हुए दलिया की, तो इसमें लगभग एक सौ इक्यावन कैलोरीज होती हैं। और फिर बात करें चिक पीस की, तो इसमें एक कप बॉइल्ड चिक पीस में 270 कैलोरीज हैं।
जबकि एक कप उबली हुई राजमा में 225 कैलोरीज और एक कप उबली हुई लोबिया में लगभग एक सौ अट्ठानवे कैलोरीज होती हैं। फिर बात करें मूंग की दाल की, तो एक कप उबली हुई मूंग की दाल में लगभग 213 कैलोरीज हैं और अन्य दालों में औसतन कैलोरीज की मात्रा एक कप की बात करें तो 230 कैलोरीज की होती है। फिर आप समझिए कि 100 ग्राम पके हुए किनोवा में लगभग 120 कैलोरीज होती हैं, तो ये भी फ़ायदेमंद है। फिर बात करें शकरकंद की, तो 130 ग्राम में 112 कैलोरीज हैं और आलू की बात करें तो लगभग 213 ग्राम आलू में एक कैलोरीज होती हैं। एक केले में 121 कैलोरीज होती हैं, आप इसे भी खा सकते हैं सुबह नाश्ते में। और फिर बात करें अगले फूड आइटम की, तो ये अखरोट, और इसमें एक औंस में यानी लगभग साढ़े अट्ठाईस ग्राम में एक सौ पिचासी कैलोरीज हैं। काजू में साढ़े अट्ठाईस ग्राम में लगभग एक सौ सत्तावन कैलोरीज हैं और पीनट में यानी मूंगफली में 100 ग्राम मूंगफली में पाँच सौ सड़सठ कैलोरीज होती हैं, तो हाई कैलोरी फूड है। फिर आप समझिए कि एक औंस पिस्ता में लगभग एक सौ उनसठ कैलोरीज हैं और छः खजूर में 120 कैलोरीज होती हैं। साथ ही साथ बात करें बादाम की, तो साढ़े अट्ठाईस ग्राम बादाम में एक सौ चौंसठ कैलोरीज होती हैं। तो इन सभी फूड आइटम्स को आपको ध्यान से खाना चाहिए। फिर बात करें बटर की, तो एक चम्मच बटर में लगभग 102 कैलोरीज पाई जाती हैं और एक चम्मच ऑलिव ऑयल में लगभग 120 कैलोरीज हैं। फिर पीनट बटर की बात करें तो दो चम्मच पीनट बटर में एक सौ अट्ठासी कैलोरीज होती हैं। फिर बात करें पनीर की, तो 100 ग्राम पनीर में दो सौ पैंसठ कैलोरीज हैं। योगर्ट यानी दही में लगभग एक सौ तिरानवे कैलोरीज होती हैं 250 ग्राम में और एक कप दूध में लगभग 250 एम एल दूध में 148 कैलोरीज होती हैं। तो डायबिटीज़ में आपको अपनी 1600 से 1700 कैलोरीज को बनाए रखने के लिए इन फूड आइटम को कैसे मैनेज करना है, कैसे खाना है, ये आप देखिए। लेकिन अब आपको पता चल गया है कि किस फूड में कितनी कैलोरीज होती है, तो ध्यान रखिए और ध्यान से खाइए अपने खाने को। और आज के लिए इतना ही, और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। और आज दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमें लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब भी करें। Thank.